Hey everyone, welcome back to Sona makeover. तो आज का जो टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग टॉपिक है, जो कि है makeup से लेकर कि गर्मियों में हम makeup कैसे करें, ठीक है। तो फटाफट जो है स्टार्ट कर देते हैं वीडियो। तो सबसे पहले गर्मियों में हमें क्या करना है, फेस पर टोनर अप्लाई करना है। फेस जो है डिहाइड्रेट हुआ रहता है, स्किन हमारी, ठीक है। और टोनर अप्लाई करने के बाद हम क्या करेंगे, मॉइस्चराइज़र अप्लाई करेंगे। अब मॉइस्चराइज़र आपको क्या करना है, नॉर्मल वाला नहीं करना, आपको वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र जो है अप्लाई करना है, ठीक है। आज का ये जो ट्यूटोरियल है इससे आप ये सीख जाओगे कि गर्मियों में लाइट वेट बेस कैसे बनाएं, जो कि मतलब पसीने से ऐसे बिल्कुल भी ना बहे, ठीक है, और डस्क स्किन पर होने वाला है। इसके बाद आप ये चीज़ डिसाइड करोगे कि आपको प्राइमर कौन सा लगाना है, आपकी स्किन कैसी है। अगर आपकी स्किन ओपन पोर्स वाली है और अगर आप उसमें नॉर्मल प्राइमर लगाओगे तो आपका जो फाउंडेशन है ना वो ओपन पोर्सेस के अंदर घुस जाएगा, ठीक है। अब देखो मैंने यहाँ पे रीकोड का एस ऑफ बेस प्राइमर लगाया है, जो कि बेस्ट होता है ओपन पोर्सेस के लिए, और आपने यहाँ पर जो है डिफरेंस देखा भी होगा, ठीक है। इसको हम अच्छे से अप्लाई कर देंगे। मतलब आपको प्रोडक्ट अगर आप अपने स्किन के हिसाब से लगाओगे ना तो आपका जो बेस है ना वो बिल्कुल भी नहीं हटेगा, पसीने से नहीं बहेगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे यहाँ पर कि कंसीलिंग करेंगे अंडर आई एरिया पे। तो आपको ना बहुत ज़्यादा लेयर नहीं बनानी है, डबल ट्रिपल लेयर नहीं बनानी है, ठीक है। फिर वो ना पसीना आता है तो हट जाता है। आपको नॉर्मल क्या करना है, अपना कलर करेक्टर को ब्रश में लेना है और इनर पे हल्का सा लगाना है। इसके बाद कंसीलर को साइड से लगाओ और इसकी मर्जिंग कर दो छोटे ब्रश से, ठीक है। पहले जो है आप कलर करेक्टर की मर्जिंग करोगे और बाद में जो है इसकी कंसीली कंसीलर की जो है मर्जिंग करोगे। तो आपका यहाँ पर जो है दोनों काम हो गया, आपको अलग अलग लगाने की ज़रूरत नहीं है। पहले कलर करेक्टर फिर आपको कंसीलर, इतनी लेयर बनाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तब तक हम जो है कलर करेक्टर कर रहे हैं, कलर करेक्शन कर रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा मतलब आपको ना ऐसे थिक थिक प्रोडक्ट नहीं लेने हैं, जो कि बहुत मल्टीपल लेयर नहीं बनानी है आपको, ठीक है। जितना हो सके लाइटली उतना वर्क करना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, कंसीलर ब्रश से क्या करेंगे, इसको जो हम थोड़ा सा मर्ज करेंगे, जो हमने लगाया था ना यहाँ पर कलर करेक्टर। तो ब्रश से आपको जो है ज़्यादा कवरेज मिलती है, ब्रश से जो है आपका बेस लाइट बनता है, ब्यूटी ब्लेंडर से थोड़ा सा हैवी बेस बनता है। तो हमको समर में ये चीज़ ज़्यादा ध्यान रखनी है, ठीक है। इसके बाद हम एक लाइट वेट फाउंडेशन यूज़ करेंगे, जो कि यहाँ पर मैक का फाउंडेशन मैं ले रही हूँ। और मैक की जो फाउंडेशन होते हैं इनके कंसिस्टेंसी काफ़ी थिन होती है, तो अगर आपको बहुत पतला लाइट जो है वेट बनाना है, मतलब एक makeup लुक होता है ना, नो makeup लुक होता है, वो रखना है, तो आप मैक के फाउंडेशन ले सकते हो, ठीक है। इसके बाद हम ब्लेंडिंग करेंगे, फाउंडेशन के जो ब्लेंडिंग ब्रश होता है उससे हम ब्लेंडिंग करेंगे, देखिए इस तरीके से। और जब भी आपको मतलब लाइट वेट बेस चाहिए होता है, कवरेज ज़्यादा चाहिए होती है, तो आप ब्रश से जो है ब्लेंड कर सकते हो प्रोडक्ट को, ठीक है।
तो इस तरीके से देखिए ब्लेंडिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी। और I hope जब आप ये makeup tutorial कंप्लीट देखोगे, इसके बाद जो है इसको करोगे ऐसे ही, तो I hope आपकी जो प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी, ठीक है। बस यहाँ पर नाम मात्र के लिए मैं यहाँ पर हाईलाइटिंग कर रही हूँ, क्योंकि फेस जो है ना राउंड शेप में है फेस। अगर जो आपके जो फीचर्स हैं मतलब ऐसे हैं जैसे पतले हैं, ज़्यादा उनमें वर्क करने की ज़रूरत नहीं है, तो आप इसको <clears throat> स्किप भी कर सकते हो, ठीक है। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखना है कि बेस आपको बहुत ज़्यादा फेयर नहीं बनाना है। यहाँ पर मैं कॉन्टोरिंग की टेक्निक आपको बता रही हूँ। नॉर्मली हम जो है यहाँ पर ईयर के पास से कॉन्टोर करते हैं, बट हमको थोड़ा सा ऊपर कॉन्टोर करना है। इससे जो आपका फेस है ना वो लिफ्टेड लगेगा, बिल्कुल जैसे सेलेब्स का होता है ना, उनके जो फेस होते हैं काफ़ी लिफ्टेड लगते हैं एंड आपको ऐसा लगता है कि ये सारे सर्जरी वगैरह से ही रहते हैं, बट makeup की जो टेक्निक्स होती है ना वो मतलब कुछ भी कर देती हैं, ठीक है। इस तरीके से। और यहाँ पर मैंने lip and cheek tint apply किया है, कॉन्टोर अप्लाई किया और हल्का सा कंसीलर अप्लाई किया हाईलाइटिंग के लिए। इस तरीके से तीनों को मर्ज कर देंगे एक साथ, ठीक है। यहाँ पर जो हमारा नेचुरल कॉन्टोर वाला इफेक्ट है वो आ जाएगा। बाकी नोज़ को मैं थोड़ा सा कॉन्टोर करूँगी और अगर नीड नहीं है तो आप जो है अवॉइड कर सकते हो डेली makeup लुक में, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, बेस को सेट करेंगे। अब अंडर आई एरिया में आपको क्या करना है, इस तरीके से पहले ड्रैग करोगे ब्यूटी ब्लेंडर से, देन छोटे फ्लफी ब्रश में आप जो है अपना लूज पाउडर लोगे और इस तरीके से इसको सेट करोगे, ठीक है। इस तरीके से आ, कुछ आ, वर्क ऐसे होते हैं जो आपको छोटे ब्रशेस से ही करने ज़रूरी होते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आप अगर आपको ज़्यादा कवरेज चाहिए तो आप क्या करोगे, पाउडर पफ की हेल्प से आप पाउडर को जो है पूरे इस तरीके से अप्लाई करोगे। एंड यहाँ पर जहाँ पर लाफिंग लाइंस होती है यहाँ पर आप ऐसे बलून माउथ करके और इस तरीके से पाउडर को अप्लाई करोगे तो आपका जो है वहाँ पर लाफिंग लाइंस नहीं पड़ेंगी, ठीक है। makeup फिक्सर के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ फॉरएवर 52 का, और बहुत ज़्यादा पाउडरी आपको नहीं करना है, ठीक है। देन इसके बाद हम क्या करेंगे, आईब्रो फिल करेंगे और आपको तो नेचुरल इफेक्ट रखना है तो हम जो है पाउडर प्रोडक्ट यहाँ पर यूज़ करेंगे, ठीक है। अब जो जेल प्रोडक्ट होते हैं उनसे थोड़ा सा ड्रामेटिक लुक आता है, हैवी लुक आता है, तो वो आप ब्राइड वगैरह या फिर पार्टी वेयर makeup में जो है कर सकते हो। अगर आपको डेली यूज़ का करना है, लाइक कॉलेज जाने का, ऑफिस का, मतलब जो भी है रेगुलर बेसिस का makeup, तो आप जो है पाउडर फॉर्म के जो प्रोडक्ट होते हैं वो ले सकते हो, ठीक है। <clears throat> इसके बाद ओवरऑल लिड पर हम इस तरीके से देखिए कंसीलर अप्लाई करेंगे। और ये जो फाउंडेशन था ना ये हाँ लाइट वेट था, अगर ये थोड़ा सा थिक होता तो हम एक मतलब हल्का सा ब्लेंडर उसी से जो है अप्लाई कर सकते थे आईज़ पर, ठीक है। तो इस तरीके से इसको ब्लेंड कर देंगे और जो टिंट है ना उसी को मैंने थोड़ा सा ले लिया और लिड पर लगा लिया इस तरीके से। अब जो इसको मैं ब्लेंड करूँगी ना तो ब्लेंड में किससे करूँगी, पाउडर फॉर्म से, क्योंकि जो इनकी आइज़ है, इनकी आइज़ में काफ़ी क्रीज लाइन्स है, ठीक है। अगर आपकी आइज़ में इतनी ज़्यादा क्रीज लाइन्स नहीं है, बड़ी है आपकी आइज़, तो आप डायरेक्ट टिंट को ही अप्लाई कर दोगे, ठीक है। इस तरीके से ब्राउन कलर का प्रोडक्ट लिया है स्विस ब्यूटी की पैलेट से और इस तरीके से इसको ब्लेंड किया है। बहुत नेचुरल लाइट ब्राउन कलर का जो है यहाँ पर शेड मैंने क्रिएट किया है, ठीक है।
इस तरीके से ब्लेंडिंग करेंगे। एंड uh, आप मेरे चैनल को फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं, हेल्पफुल लगती हैं। और इस तरीके से हल्का सा शिमर का टच इसमें मैं दे दूँगी, बहुत लाइटली, ठीक है। इसके बाद जो है कोई ज़रूरी नहीं होता कि हमें लाइनर ही अप्लाई करना होता है, ठीक है। आप जो है ब्लैक कलर के आई शेडो से हल्का सा लाइनर वाला इफेक्ट दे सकते हो, थोड़ा सा इस तरीके से मैशी मैसी सा मर्जिंग करके, ठीक है। जो लाइनर वाली जगह होती है वहाँ पर इस तरीके से मर्ज करके बहुत अच्छा इफेक्ट आ जाता है। कोई ज़रूरी नहीं होता कि आपको विंग्ड लाइनर लगाना है, ठीक है। इसके बाद देखिए कॉन्टोर किया, हल्का सा पाउडर कॉन्टोर, और उसके साथ ही हम ब्लश अप्लाई करेंगे। ब्लश का जो पीच कलर का शेड है ना, बहुत ही प्यारा सा जो है सनकिस्ड लुक आता है उससे, ठीक है, बहुत ही प्रीटी लगता है। और ऊपर से बात ये कि वो हर स्किन टोन पर चल जाता है, तो बस हल्का सा जो है और थोड़ा सा क्यूटनेस लाने के लिए हम नोज़ पर भी इसको जो है अप्लाई करेंगे। एंड इसके बाद अप्लाई करते हैं हम हाईलाइटर। तो हाईलाइटर भी दो तरह के दो तरह के होते हैं, सिल्वर में होता है और गोल्डन में होता है। तो आप स्किन टोन के हिसाब से हाईलाइटर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो जहाँ पर हमने कॉन्टोर किया उसके ऊपर थोड़ा सा ब्लश किया, देन उसी के ऊपर हम हल्का सा हाईलाइटर करेंगे। एंड अगर आप डे makeup कर रहे हो तो हाईलाइटर को थोड़ा सा कम यूज़ कीजिए आप लोग, ठीक है, इस तरीके से। और नोज़ को आपको एकदम ऐसा पूरा सीधी लाइन नहीं खींचनी है हाईलाइटर से, बस नोज़ टिप पर जो है हाईलाइट करेंगे और थोड़ा सा फॉरहेड पर। इसके बाद लोअर लैश सॉरी आई में हम क्या करेंगे कि फॉल्स आई कई लोगों को पसंद नहीं होती हैं। एंड तो हम फॉल्स आई वाला लुक लाने के लिए क्या करेंगे, पहले देखिए ऐसे आई के ऊपर हम इस तरीके से कोटिंग करेंगे नीचे वाले डायरेक्शन में, ठीक है। अब इसके बाद हम जैसे नॉर्मली मस्कारा जो है अप्लाई करते हैं वैसे ही करेंगे। और इस टेक्निक से जब आप लोग जो है अप्लाई करते हो ना मस्कारा, तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। एंड इसके बाद लिप्स पे आपको कोई ज़रूरी नहीं होता कि आपको लिपस्टिक ही लगानी होती, आप चाहो तो लिप टिंट भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, अगर आप रेगुलर makeup कर रहे हो तो। लिप टिंट कई तरह की कंपनी में जो है मार्केट में अवेलेबल है, आप अपने बजट के हिसाब से परचेस कर सकते हो। और लिप टिंट से ना बहुत स्मूथ वाला और मतलब अच्छा जो है इससे लुक आता है। कई लोगों को ना लिपस्टिक पसंद नहीं होती, एकदम मैट लिपस्टिक, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए हमने हमने यहाँ पे टिंट अप्लाई कर दिया है। एंड ये रहा फाइनल लुक। तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये समर makeup कैसे लगा।